भारत और न्यूजीलैंड के बीच भले ही पहला वनडे मैच है, लेकिन दोस्तों इसमें काफ़ी मसाला मिला है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी मसाला यहाँ पे आपको देखने को मिला है। जैसे कि हार्दिक पांड्या का गलत डिसीजन हुआ, जैसे कि शुभमन गिल ने डबल हंड्रेड लगाया। जी हाँ दोस्तों, इतना ही नहीं, इस डबल हंड्रेड में उन्होंने काफ़ी ऐसे रिकॉर्ड्स तोड़े हैं जिसके बारे में आपको ज़रूर जानना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और अगर पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें। तो दोस्तों पहले बात कर लेते हैं इन्होंने कौन-कौन से रिकॉर्ड तोड़े उसके बारे में। सबसे पहले अगर बात करें तो सबसे पहले एक भारत का रिकॉर्ड बता दूं दोस्तों। अगर भारत ने जब भी लास्ट, अ, कुछ मैचेस में फर्स्ट बैटिंग ली है तो अगर 4 मैचेस देखे जाए तो पहले म-, एक मैच में जो, अ, चट चटग्राम में था 409 रन बनाए थे बांग्लादेश के खिलाफ। उसके बाद भारत ने ही, अ, गुवाहाटी में श्रीलंका के खिलाफ 373 बनाए। उसके बाद फिर से श्रीलंका के खिलाफ 390 रन बनाए और अब भारत ने न्यूजीलैंड जैसी तगड़ी टीम, बड़ी टीम के खिलाफ 349 रन बनाए। यानी हर बार भारत जब फर्स्ट बैटिंग ले रहा है तो 300 या 350 से ज़्यादा ही रन बना रहा है। अब बात करें शुभमन गिल की। जी हाँ दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि आज उन्होंने भारत की तरफ से सबसे फास्टेस्ट 1000 रन बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। 19 पारियों में उन्होंने, अ, ये मुकाम हासिल किया है। और विराट कोहली, जी हाँ दोस्तों, विराट कोहली का रिकॉर्ड उन्होंने तोड़ा है, जिन्होंने विराट कोहली ने 1000 रन बनाने के लिए 25 पारियां, 24 या 25 पारियां ली थी। साथ ही साथ वो, अ, नंबर 2 पर रह गए दोस्तों कि वर्ल्ड में सबसे फास्टेस्ट, अ, 1000 रन बनाने में, अ, यहाँ पे नंबर 1 पर फखर जमान रहे हैं दोस्तों, जिन्होंने सिर्फ, अ, 18 पारियां ली है। तो शुभमन गिल एक पारी तो ज़्यादा ले चुके हैं, अ, उनसे, जिसकी वजह से ये रिकॉर्ड उनके नाम नहीं हो सका। दोस्तों अगर बात करें अगले स्टैट्स की तो आपको पता है कि उन्होंने डबल हंड्रेड लगाया है, लेकिन क्या आपको ये पता है कि ये न्यूजीलैंड के खिलाफ फर्स्ट डबल हंड्रेड है। आज तक कोई भी देश यानी किसी भी, अ, कंट्री के कोई भी प्लेयर ने आज तक न्यूजीलैंड के खिलाफ कोई हंड्रेड, डबल हंड्रेड नहीं लगाया था। द-, दोस्तों अगला जो रिकॉर्ड है दोस्तों वो है कि यंगेस्ट, अ, जो है शुभमन गिल बन चुके हैं सबसे यंगेस्ट प्लेयर जो डबल हंड्रेड लगाने में कामयाब रहे ओडीआई क्रिकेट में। जी हाँ दोस्तों, अ, 23 साल और 132 दिन के हैं शुभमन गिल और उन्होंने आज यहाँ पर डबल हंड्रेड लगा लिया है। इससे पहले सबसे यंगेस्ट जो थे वो थे, अ, हमारे ईशान किशन, कुछ ही दिनों पहले चटग्राम में 2022 में ही उन्होंने एक सौ, अ, पैंतालीस, अ, दो, चौबीस साल और 145 दिन के तब उन्होंने ये डबल हंड्रेड लगाया था। और उसके पहले ये, अ, रिकॉर्ड रोहित शर्मा के नाम था, 26 साल और 186 दिन। तो ये सबसे यंगेस्ट बन चुके हैं, अ, ओडीआई में डबल हंड्रेड लगाने वाले। अगर बात करें इंडिविजुअल स्कोर की तो यहाँ पे हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर हो चुका है न्यूजीलैंड के खिलाफ। जैसे कि आपको बता ही चुका हूँ कि डबल हंड्रेड पहला रहा है, तो ये शुभमन गिल का सबसे हाईएस्ट, अ, इंडिविजुअल स्कोर रहा है न्यूजीलैंड के खिलाफ। आज तक कोई भी नहीं बना पाया है। अ, यहाँ पर देख सकते हैं, इससे पहले, अ, ये, अ, सचिन तेंदुलकर के नाम था 186 not out.
हैदराबाद में ही उन्होंने बनाया था 1999 में। इससे पहले मैथ्यू हेडन के नाम था, 2007 में उन्होंने 181 रन बनाए थे न्यूजीलैंड के खिलाफ, और एक सौ उनहत्तर डी चालंघन इन्होंने भी बनाया था 1994 में। तो ये कुछ रिकॉर्ड्स थे दोस्तों। साथ ही साथ आपको पता होगा कि काफ़ी ख़राब डिसीजन दिया गया है हार्दिक पांड्या के खिलाफ, वो भी हमारे अंपायर ने नहीं बल्कि थर्ड अंपायर ने, जिन-, जिनके पास सभी टेक्नोलॉजीज होती है दोस्तों, उसके बावजूद भी उन्होंने काफ़ी ख़राब डिसीजन दिया है। Shubman Gill की बात करें तो अगर और 2-4 बॉल अगर टिक जाते थे तो वो बैट कर कैरी कर लेते थे। बैट कैरी करना मतलब अगर जो ओपनिंग के लिए आता है दोस्तों, वो अगर आखिर तक नॉट जा, not out जाता है तो उसे बैट कैरी कहना कहते हैं। तो वो कुछ ही गेंदों से वो रह गए दोस्तों, लेकिन काफ़ी ज़बरदस्त पारी उन्होंने खेली है दोस्तों। हार्दिक पांड्या का आउट का अगर फुटेज आपको चाहिए तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पे जाके उसे ज़रूर दे सकते हैं। तो आपको क्या लगता है न्यूजीलैंड ये मैच जीत सकता है, और अगर जीत सकता है तो कौन वो रहेगा जिसके दम पर वो ये मैच जीत सकते हैं? ये सवालों के जवाब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा दोस्तों। आज के वीडियो में इतना ही। जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर ज़रूर करना ना भूले। ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।